कर्ज मुक्ति के लिए अपनाएं ये अचूक उपाई होगा समाधान। जोती सास्तर में ऐसे कई उपाई बताए गई हैं जिनकी सहयता से व्यक्ति अपने जीवन में चल रही कई समश्याँ से छुटकारा पा सकता है। ऐसे में यदि आप भी कर्ज की समश्या से प्रेसान हैं तो इसे छुटकारा पाने के लिए आप जोती सास्तर में बताए गई कुछ खास उपाई आजमा सकते हैं। जानते हैं कि कर्ज से मुक्ति के लिए जोती सास्तर में क्या उपाई बताए गई है मिलेगी कर्ज से मुक्ति हिंदू धरम में सनिवार का दिन शनी देव को समर्पित माना गया है ऐसे में यदि आप करज से परेशान हैं तो सनिवार के दिन इस उपाई को जरूर करें सनिवार के दिन सनान आदी से निवरित होने के बाद अपनी नाप का एक दागा लेकर इसी एक नारियल पर लपेट दें इसके बाद इस नारियल को किसी बहते हुए पानी में परवाहित कर दें मंगलवार के दिन करें ये उपाई मंगलवार का दिन भगवान बजरंग बली की अराधना के लिए समर्पित है ऐसे में मंगलवार के दिन एक नारियल में चमेली का तेल लगा कर उस पर लाल सिंदूर से स्वास्तिक बनाएं इसके बाद इस नारियल को हनमान जी को अर्पित कर दे यह उपाई लगातार पांच मंगलवार तक करना है इस से जाल्द ही कर्ज की समशा से राहत मिल सकती है जरूर करें ये काम अमावशा के दिन किशी जरूरत मंद को खाना जरूर खिलाना चाहिए ऐसा करने से वैक्ति को कर्ज से मुक्ती मिल सकती है साथ ही सुकरवार के दिन जो मा लक्समी को समर्पित माना जाता है उस दिन लक्समी जी के मंदिर में ज़डू दान करने चाहिए इस सीमा लक्समी परसन होती है जिससे सादक को आर्थिक तंगी से चुटकारा मिलता है तो दोस्तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद